Hello good morning students. आज हम करेंगे ज्योग्राफी का chapter number twelfth. So chapter number twelfth है हमारा इनसाइड the अर्थ, मतलब Inside Our Earth. सो यहाँ पर जो चैप्टर का मतलब है, हमारी जो अर्थ है उसके इनसाइड, इनसाइड मतलब क्या, अंदर क्या क्या है। हमें लगता है कि जैसे हमारी अर्थ, अभी तक आपने पढ़ रखा होगा कि जो हमारी अर्थ है वो किस फॉर्म में है, एक राउंड फॉर्म में, इस मीन्स इलेप्टिकल फॉर्म में, एक गेंद की तरह है। लेकिन जो हमारी अर्थ है उसमें से हम देखते हैं कि बहुत सारी चीज़ें निकलती है, चाहे वो पत्थर हो, चाहे वो मैग्मा हो। जैसे जब वोल्केनो, जो ज्वालामुखी वोल्केनो होता है तो उसमें आप देखते होंगे कि बहुत बार मैग्मा निकलता है, आपने टीवी वगैरह में देखा होगा या आपने पढ़ा भी होगा। उसके बाद पेट्रोल होता है, बहुत सारे फ्यूल्स होते हैं, बहुत सारी रॉक्स वगैरह होती हैं। रॉक्स वगैरह मतलब जैसे बहुत सारे पत्थर कंकड़ होते हैं, ठीक है। सो जो हमारी अर्थ है उसके अंदर, ठीक है, बहुत सारी लेयर्स, पहली बात तो कुछ लेयर्स भी हैं जो इंपॉर्टेंट लेयर्स है वो अभी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। दूसरी बात, हमारी अर्थ के अंदर क्या-क्या है वो हमें पढ़ना है। तीसरी चीज़ क्या रहेगी कि कुछ रॉक्स वगैरह भी रहती है, अलग-अलग टाइप की रॉक्स भी हैं, दो तीन टाइप की, ठीक है। उसके बाद क्या रहेगी, ओके। सो सबसे फर्स्ट मैं आपको बताऊंगा कि जो हमारी अर्थ है उसमें कितनी लेयर है। सो अर्थ में हमारे है तीन लेयर्स हम पढ़ेंगे, ठीक है। अर्थ की कितनी लेयर्स होती है, थ्री लेयर्स। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यही कि earth, how many layers are in the earth. So three layers क्या होती है। सो अर्थ को तीन पार्टीशन में बांटा हुआ है, crust, mantle and core. So जो क्रस्ट रहती है वो कौन सी है, सबसे जो अपर लेयर उसको क्रस्ट बोलेंगे, मिडल वाली को हम मेंटल लेयर बोलेंगे एंड थर्ड वाली को हम बोलेंगे core, crust mantle core. Okay students, so इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए कितनी लेयर है। Now next आएगा हमारे रॉक्स कि how many types of rocks की रॉक्स क्या होते हैं वो मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन उसके पहले आप टाइप्स देख लीजिए। सो रॉक्स भी थ्री टाइप्स की होती है, जैसे इग्निशियस रॉक्स हो गई आपकी, सेडिमेंट्री रॉक्स हो गई, थर्ड है मेटामॉर्फिक रॉक्स हो गई। ओके स्टूडेंट्स, सो देखिए रॉक्स कहाँ पर काम आते हैं, तो रॉक्स से जैसे बहुत सारी चीज़ें निकलती हैं। मान लीजिए आप जैसे, सो जो हमारे रॉक्स रहते हैं वो कहाँ पर आते हैं, चाहे आप रोड बनाने में यूज़ होते हैं, इनके हाउस कंस्ट्रक्शन में यूज़ होंगे, बहुत टाइप के हमारे क्या निकलते हैं, कुछ पत्थर टाइप के निकलते हैं अलग अलग टाइप के, और बहुत सारे मिनरल्स निकलते हैं हमारे अर्थ में से, ठीक है। अब हम ले लेते हैं जैसे पेट्रोल भी है, पेट्रोल भी अर्थ में से निकलते हैं। तो ये कुछ अलग अलग टाइप की क्या है, हमारे बहुत सारी चीज़ें हैं inside of our earth. So जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ ये बिल्कुल बेसिक बता रहा हूँ चैप्टर ट्वेल्थ का। इसके बाद मैं आपको चैप्टर समझा दूंगा एक ही वीडियो में, लेकिन आपको बेसिक पता होना चाहिए, ठीक है, कि अर्थ के अंदर क्या होता है क्या नहीं होता है। अब अर्थ में एक मैंने आपको बताया रॉक के बारे में, igneous rock. So igneous rock क्या होती है कि वो एक तरीके से वही होती है जो मैग्मा निकलता है वोल्केनो के टाइम पे। जब वोल्केनो ब्लास्ट होगा तो जो मैग्मा निकलता है उससे ही जो उससे ही क्या बनती है, एक इग्निशियस रॉक बनती है। वो मैग्मा ही क्या होता है, इग्निशियस रॉक के लिए बनता है, ताकि वो रो जो मैग्मा है वो आपका क्या हो जाता है, बर्फ़ की तरह जम जाता है। सो, आपने पढ़ रखा होगा पहले भी, इसके पहले जो चैप्टर था our environment के बारे में पढ़ा था चैप्टर नंबर 11 में। सो इन्वायरमेंट और इनसाइड Our Earth दोनों में अपोजिट डिफरेंस है। इनसाइड Our Earth का मतलब हमारे अर्थ के अंदर क्या है, और इन्वायरमेंट में आपने पढ़ा होगा कि अर्थ के बाहर क्या है, इन्वायरमेंट कैसा क्या रहता है, ओके, एयर वगैरह का क्या रोल है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस का क्या रोल है, ग्रीन हाउस इफेक्ट वगैरह, ये आपने नाम सुने होंगे इसमें। लेकिन इनसाइड Our Earth में ऐसा कुछ भी नहीं है। हमें एक तरीके से देखना है कि हमारी अर्थ के अंदर क्या है। सो हम डायरेक्टली समझे तो हमारी जो अर्थ है उसके अंदर क्या है, फायर टाइप, एक तरीके से आग का गोला ही है हमारी अर्थ। बहुत सारा मैग्मा है अर्थ के अंदर, आपने बहुत जगह सुना होगा कि यहाँ पर वोल्केनो ब्लास्ट हुआ, वहाँ पर हुआ, तो वो क्या है कि मतलब बहुत सारा मैग्मा है और बहुत सारे टाइप्स हैं इसके अंदर, बहुत सारे टाइप के पत्थर्स हैं इसमें। लेकिन जो सबसे अ, एक लेयर होती है, अपर लेयर कौन सी होती है अर्थ की, वो होती है, आपको याद रखना है क्रस्ट। एंड सबसे लास्ट लेयर कौन सी होती है, वो होती है कोर। Okay students.